नमस्कार, News4Nation देख रहे हैं और मैं आपके साथ रंजन सिंह। आपको बता दें कि BHIM UPI debit card, RuPay card से अब पेमेंट करने पर छूट दी जाएगी। आपको बता दें कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इसको लेकर बैठक की और उस कैबिनेट की बैठक में इस बात को रखा गया है कि RuPay card और BHIM UPI से भुगतान करने पर अब फायदा होने जा रहा है। आपको विस्तार से बताते हैं कि आखिरकार क्या कुछ फायदा होगा। जल्द ही RuPay card और भीम ऐप से लेन देन पर आपको मोदी सरकार बड़ा फायदा देने जा रही है। इसके लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में बुधवार को कैबिनेट के RuPay डेबिट कार्ड और BHIM UPI से डिजिटल लेन देन को बढ़ाने के लिए प्रोत्साहन राशि प्रदान करने की योजना को मंजूरी दी। केंद्रीय मंत्री अनुराग ठाकुर ने 15 दिसंबर को प्रेस वार्ता करते हुए बताया कि इस योजना पर लगभग 1300 करोड़ रुपए खर्च होंगे। इसके अलावा कैबिनेट में सेमीकंडक्टर और डिस्प्ले बोर्ड उत्पादन के लिए प्रोडक्शन लीडिंग इवेंट केंद्रीय योजना को भी मंजूरी दी। केंद्रीय मंत्री अश्विनी चौबे ने योजनाओं के बारे में बात करते हुए कहा है कि RuPay और यूपीआई भुगतान प्रणाली को और विकसित करने के लिए भारत सरकार लेन देन के व्यक्तित्व से व्यापारी हिस्से में एमडीआर की आपूर्ति करेगी। उन्होंने आगे बताया कि यह प्रोत्साहन डिजिटल भुगतान के लिए एक निवेश की तरह होगा। सरकार 1300 करोड़ रुपए का निवेश करेगी ताकि अधिक से अधिक लोग डिजिटली भुगतान को अपना सके। ठाकुर ने कहा कि इस योजनाओं में अगले 5 से 6 वर्षों में सेमीकंडक्टर उत्पादन के लिए 76,000 करोड़ रुपए निवेश की जाएगी। दूरसंचार और IT मंत्री अश्विनी वैष्णव ने कहा कि निर्णय से माइक्रोचिप्स के डिजाइन, निर्माण, पैकिंग और प्रशिक्षण में मदद मिलेगी और एक पूरा इकोसिस्टम विकसित होगा। जारी किए गए बयान के मुताबिक यह योजना एवायरिंग बैंकों को मजबूत डिजिटल भुगतान इकोसिस्टम के निर्माण में मदद करेगी। साथ ही RuPay क्रेडिट कार्ड व BHIM UPI डिजिटल लेन देन को सभी क्षेत्रों में के और आबादी के सभी खंडों में बढ़ावा देने और देश में डिजिटल भुगतान और मजबूत बनाने में भी यह सहायता प्रदान करेगी। यह योजना बैंक सुविधा से वंचित एवं हाशिए पर रहने वाली उस आबादी के लिए भी डिजिटली पेमेंट मोड को सुलभ बनाने की मदद करेगी जो औपचारिक बैंकिंग और वित्तीय प्रणाली से बाहर हैं। यह योजना फिनटेक स्पेस में अनुसंधान, विकास और इनोवेशन को और अधिक बढ़ावा देगी। साथ ही सरकार को देश के विभिन्न भागों में डिजिटली भुगतान और अधिक मजबूत बनाने के लिए सहायता प्रदान करेगी। स्पोर्ट्स रॉयटर्स द्वारा एक्सेस की गई आंतरिक अमेरिका सरकार के मेमो के अनुसार वीजा अधिकारियों ने अमेरिकी व्यापार प्रतिनिधि कैथरीन ताई के साथ बैठक में मोदी सरकार द्वारा RuPay को बढ़ावा देने की शिकायत की थी। मेमो में कहा गया था, वीजा भारत की औपचारिक और औपचारिक नीतियों के बारे में चिंतित है, जो अन्य घरेलू और विदेशी इलेक्ट्रॉनिक भुगतान कंपनियों के मुकाबले National Payment Corporation of India के कारोबार में पक्ष में है। तो आपको बता दें कि जिस तरीके से जो लोग फिलहाल इस कार्ड, बता दें आपको कि जो बैंक से जिस तरह से लोग पेमेंट करते हैं, तो ये जब नई टेक्नोलॉजी आएगी तो उस वक्त सरकार ऐसे लोगों तक इस चीज़ को पहुंचाएगी जो बैंक से रिश्ता नहीं रखते हैं। लिहाजा आपको बता दें कि आज के दिनों में बैंक से सभी रिश्ते रखते हैं, लेकिन उन लोगों के लिए भी सरकार ने यह सोचा है डिजिटली पेमेंट मोड को बढ़ावा देने के लिए इस तरह के काम सरकार के द्वारा किए जा रहे हैं। अब देखना ये होगा कि इससे क्या कुछ फायदा होता है। बाकी अपडेट्स के लिए आप बने news4nation के साथ। नमस्कार।